नवस्ते विद्ध्यार्थे मित्रो वेलकम बैक हवे गई वखते आपणे वाक्य वनावा माटे अ कर्मक क्रियापद नो केवी रिते उप्योग थाई छे ए जोयू हर्तू हवे आपणे सकर्मक क्रियापदो अने तेनों काल माँ केवी रिते उप्योग थाई छे ए जोवानू छे हवे सकर्मक क्रियापदो इटले एवा क्रियापदो के जमा कोई एक्षन के क्रिया थती होई जमके पले गो कम वाक रन ठींक आजेख छे ए बदा सकर्मक क्रियापदो छे सकर्मक क्रियापदो ना आ मोलू रूप केवाई पले एटले रमवू गो एटले जवू कम एटले आवू वाक एटले चालवू रान एटले दोडवू थींक एटले विचारवू जारे वर्तमान कालना अपड़े एनो उप्योग करिये त्यारे क्रियापदनू मोलू रूप वपराई कातो क्रियापदनू S के ES वालू रूप वपराई अने चालू कालमा क्रियापदनू ING वालू रूप वपराई भुतकाल नी अंदर क्रिया पदनु भुतकाल दो रूप अपराये छे हवे कोई पन क्रिया पद एने D के ED लगावामा आवे त्यारे तेनु भुतकाल नू रूप बने छे आवा क्रिया पदोंने रेग्यूलर वर्ब केवामा आवे छे रेग्यूलर वर्ब एटले के जे क्रिया पदने आपले D के ED लगावा थी भुतकाल बनी जाए जेमके पले छे तो एनू पलेड एडी लागे वाक तो वाकड लाइक तो लाइकड परंतु अमुक क्रिया पदों एवा छे के जेने D के ED लगावा थी एनू भुतकाल थतू न थी परंतु एनू भुतकाल अलगरीते होई छे आवा क्रिया पदों ने इरेग्यूलर वब्स के वामा आवे छे जेम के सी नू सो गो नू वैंट कट नू कट वात रही हवे भुतकुरुदंत नी तो भुतकुरुदंत माटे जारे पन आपडे पूर्ण काल नी चर्चा सरू करीशू एतले के जारे हुँ तमने पूर्ण काल भणावीश त्यारे आपडे तेनू भुतकुरुदंत रूप सिखवाडीशू मैं तमने अगाव पन जे भर्ब आपया छे ए भर्ब माँ सव प्रथम में मोलूरूप आपई वहतू ए वखते एनी साथे भुतकाल के भुतकुरुदंत लख्या नहता पशी जारे सादो भुतकाल चलाव्यो त्यारे ए पहला में तमने ए वखते एज क्रिया पदो ना भुतकाल ना रूप पन आपया आताने साथे नवा क्रिया पदो पन आपया हता ए त्रिया पदो मा रेग्यूलर वर्प्स पन हता के जने डी के एडी लगावा थी थाए छे अने ए रेग्यूलर वर्प पन हता के जने डी के एडी लागतु नती परंतु भी जीरीते थाए छे इटले काल सिखवा माटे क्रिया पदो ना आ रूपो तैयार करवा बहुत जरूरी छे एना वगर इस सक्य न थी के तमे काल परफेक्ट सिखी सको कारण के जे तमे अंग्रेजी वाक्य रचना मनी गया एमा जे क्रिया पदनू स्थान छे त्या दरेक काल बदला से तो एहनी साथे साथे एक रिया पदना अलगलग रूपनों उपियोग करवो पड़ से तो तमारे माटे जरूरी छे के क्रिया पदना मुल रूप और भुतकाल ना रूप हाल तैयार करी नाको आपने चर्चा करिया ती के भई काल जे छे ए मुल भुत रिते त्रण काल वर्तमान काल भुतकाल ने भविश्यकाल एमार पाछा एना फेटा काल जिजुया इत चार हता दरेक ना चार तोटल बार जमके दरेक कालनों सादो काल दरेक कालनों चालू काल दरेक कालनों पूर्णकाल अने दरेक कालनों चालू पूर्णकाल एमार थी आपने बे सादा कालनी चर्चा करी हती ये बन्ये साधा काड इतले के सादो वर्तमान काड औने सादो भुत काड ये बन्येनी आज्या अपणे फरी थी चर्छा करी शू शॉत मा जड़प थी औने फरी थी रिविजन तरीके वहु सरसरी थे लिए आसा राखूँ छूंकि तमे एन्हे फरिथी ध्यानमा लई अन्हे समझी ले जो तो सव प्रथम हवे आपने सरू करिए साधो वर्तमानकाड साधो वर्तमानकाड इतले के सिंपल प्रेजन टैंस वे सादो वर्तमानकाल वपर आये कियां तो के रोजिन्दी क्रिया दर्सा हुआ रोजिन्दी क्रिया एटले दाखला थरी के हूं रोज सवारे साडाये जाओ छू तेनी रोज मंदीरे जाय छे इता जी रोज सवारे छापूँआ छे छे मारी माता रसोय बनावे छे अमें सांजे टीवी जो यह चे इतले के रूटीन क्रिया ओछे तमारी रोजनी ते आँ हम्मेसा सादो वर्तमानकाल था e के 64 समय अंतर पर छे क्रिया ओछे जमके दर अठवाडिये, दर मैने, दर वर्षे जारे तमारे एवु व्यातों करवी हो तोपन सादो वर्तमान का जमके आमें दर वर्षे गामडे जईए ची हूं दर रभी वारे फिल्म जोव चो तेवो दर मैने महरा घरनी मुलाकात लेचे सेम एवी रिते टेवरुप क्रियाओ मुँ चापी उचू मने कौफी भावे चे तेने मिठाई भावे चे आव प्रांथ कहवतो बद्दिल सादा वर्तमान कालामा लखाए सनातन सत्य घटनाओ सूर्य पूर्वमा उगे चे प्रुत्वी सूर्यनी आस्पास परे चे अथवा तो वाईगिनानिक सत्य साबीती उजे चे बदी सादा वर्तमान कालामा लखाए अने आवा वाक्यों मा समय दर्शक सब्दो अल्वेज, डेली, एवरी डे, रेगुलरली, एवरी मांथ, एवरी इयर, एवरी वीक, एवरी संडे इटले मिंस कैवानों मतलबे के रोजिंदी क्रिया जे क्रियाओ आपणे नियमित रिते थाए छे अथवा तो रुटीन नो भाग छे एवू दर्शावू होई त्यारे एवधी क्रियाओ मा सादो वर्तमान काल वपराये छे तो हकार वाक्य रचनामा साथी पहला करता हवे क्रियाओ पद ना स्थाने सुआवसे याथो क्रियाओ पदनो मोळो रूप याथो क्रियाओ पदनो S के ES वाढो रूप अवे बुल रूप आउसे के S के EAS आउसे तो के याद राखो ज्यारे करता त्रीजो पुरुसे एक वचन होई मीन्स के ही, सी, इट अथवा तो कोई पन नाम एक वचन मा आवे त्यारे जेते क्रियापद ने S के EAS लागे छे ए लगावया पछी कर्म अने एना पछी अन्यसब्दो जो पहलू वाक्याचे यहां हूं क्रिकेट रमूछू अमा करता छे हूं एटले के I रमूछू मीन्स के क्रियापद नो मुल रूप आउसे पले तो पले कर्म क्रिकेट आई पले क्रिकेट ते चौपड़ी वांचे छे ही वांचे छे मिन्स के रीड तो यहां ही छे एटले S के EAS लागे तो यहां S लाग से ही रिड्स हा बुक कफीता टीवी जुए छे ले कवीता हवे कवीता नाम छे तो S के EAS लाग से जुए छे ले वाच तो वाच नू वाच इस टीवी हवे नकार वाक्या तो नकार वाक्या बनावा माटे अपने अगव चर्चा करी चुक्या हता के सहाय कारक क्रिया पदनी साथे नौट बुकवा थी वाक्या नकार बने छे हकार मा तमे जुओ क्यां सहाय कारक क्रिया पदनो उपियोग थयो न थी मिन्स के यहां कातो क्रिया पदनो मुलू रूप चे कातो एस के यह से तो भी तो हैव सेल वेल सोड वूर केन कूल में माइट मस्ट आओ कोई पन सहाय कारक क्रिया पदन थी तो कोना पची नोट मुकानो नकार बना हुआ तो के एना मटे सिंपल वस्तू छे के सहाय कारक क्रिया पद बहार थी आओ से अनि ए आओ से डू इटले के क्रिया पद जे छे डू एनू रूप मुका से इटले के पहला करता एना पची डू के डस तो do क्यारे और रस क्यारे तो आगज जोए हैं के मूल रूप क्यारे मुखाए तो के तरीजा पुरूस एक वच्ण सिवाई बढदामा मूल रूप अने तरीजा पुरूस एक वच्ण लेगे ही सी इटरने नाम होई तो s के s वालो पिरलए यहां उसे रस एना पच्छी नौट हवे एना डू के डजम की दिदू होई पच्छी एना हम्मेशा करिया पदनू मुल रूप मुखवानू एना एस के एस के हो कई लाग से नहीं करण के एना जो लगावानू हसे तो लगाई चुक्या हाईसू एना पच्छी कर्म एना पच्छी अन्यसब्दो उधारन जो जो हूं क्रिकेट रमतो नथी तो हूं एटले आई रमतो नथी तो का तो डूनोट प्ले आवे का तो डजनोट प्ले आवे यहां हूं छे एटले सु आउसे डूनोट प्ले क्रिकेट तमे बजार जता नथी तो जत्ता नथी एटले do not का तो does not और यहां you चे तो do not you do not go to market ते चौपडी वास्तो नथी तो he वास्तो नथी एटले do not के does not तो यहां he चे एटले does not he does not read a book कभी ता टीवी जोती नथी कभी ता जोती नथी एटले do not watch का तो does not watch यह नाम चे अटले डस नाट वाच कवीता डस नाट वाच तीवी तो मित्रो आवी रीते वाक्य थसे नकार हवे नकार पची आवे प्रशनार्थ हवे प्रशनार्थ वाक्यों मा अपने गए वक्त चर्चा करी हती के प्रशनार्थ वाक्य केवा होई तो के प्रश्णार्थ वाक्य एटले एवा वाक्य के ज्यां तमने का एक पुछवा मा आवतू होई अभे पुछवा मा आव एटले ना जवाब बेह रिते आपी सकाई या तो हा नामा या तो विस्त्रूत रिते तो के जेनो जवाब हा नामा आपवानो होई इवा प्रश्णों हम्मेशा सहायकारक क्रियापत्ती सरू थाई तो आगव अपड़े जोई तू के आपड़ा वाक्यामा काई सहायकारक क्रियापत हतू नई तो फरी थी एज रिते बार्थी सुलावानू डू के डस इतले के वाक्यानी सरूवात हसे डू के डस थी एनी साथे हसे करता एनी साथे क्रियापत्तू मोड़ू पच्छी कर्म अने पच्छी अन्यसब्द इतले वाक्यानी सरु माँ डू के डस तो मैं कईवी एम डू क्या रहावे तो के त्रीजा पुरुस एक वचन सिवाई बद्दा माँ डू अने त्रीजा पुरुस एक वचन इतले के ही सीट साथे डस एनी साथे करता क्रियापदनों मुलरू कर्माने अन्य सब्दो जन्या जवाब विश्त्रूत आउता होई ए डबलु एच सर्वनाम्थी सरूत हाई अन्य पची डूके ड़स लागे तो डबलू एज पच्शी डूकेडस करताक रियापद नूमोळूरू करमा ने अन्य सब्दो अख्या तमने जे प्रश्चन पुछो होई ए मुजब अख्या सब्ध गरहाजर है इतले के वेर होई तो, स्थोल गेर आजर होई, वेन होई तो, समय गेर आजर होई, वाट होई, तो कर्म गेर आजर होई तो आवी रिते प्रश्चनार्थ वाक्यमा WS थी थसे परंतु ज्यारे वूथी प्रश्चनवन से त्यारे थोड़ी अलग रीच छे ज्यारे पन वूथी प्रश्चनवन से त्यारे क्रिया पदने सु लाग से S के ES अने कर्म अने सब्दो मेंच के अयां कर्तान कौन छे आपणने जान नथी ए पुछवानू छे इटले त्रीजो पुरुस एक वचनत समझीने क्रिया पदने S के ES लाग से अने वूथी वाक्य सरूत से तो वू जोडे हम में सा S के ES वालू रूपज मुखवानू एक्जांपल दहियां जोईलो सु तमे टीवी जूओ छो अवे यह तमे छे एटले यू यू जोडे सू आवे डू तो डू यू वाच टीवी आनो हाके नामा जवाब चे टे डू के डस्ती सरूत है दले डू यू वाच टीवी सू तेनी गीत गाय चे आवी जवाब हाके नामा एटे डू डस्ती सरूत है तेनी यू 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 जवाब हाके नामा नाथी तो डबलू यू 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 तो प्रस्न छे सू तो वाट थी सरूत है अने एणी जोडे डू के डस तो पहला मुकवानू what, तैनी छे एतले does, see, sell तमें सवारे क्यां जाओ छो, क्यां एतले where अबें तमें एतले you थाए तो do आवे, where do you go in the morning कौन चित्रो दूरे छे, कौन एतले who अबें who आवे, इतले हम्में सा sqs लागी जाए, draw इतले दोर वू, तो इनो draws, pictures कौन साखभाजी वेचे छे, who वेचू इतले sell, इतले sqs लागे, who sells vegetables, तो अभी निते साधा वर्तमान कालना प्रश्णार्थ वाक्त्यों बन से हवे, साधो भुतकाल, simple past tense तो के एक क्यारे वपराय, तो के नजीकना भुतकाला मा एटले के, थोड़ा समय पहला कोई क्रिया थाई गई होई एवु दर्षावा अथवा तो भुतकाळ माँ जारे कोई क्रिया थाई गई छे एवु दर्षाव उचे पने क्रियानों बुव महत्वन नथी त्यारे अथवा तो कोई वारता होई रिपोट लगता होई विजित नो डिबन लगता होई तो ए बद्धा माँ साधा भुद्काल नो उपियोग करवानो अवे एमा सब्दो कया होई समय दर्सक तो के येस्टरडे लास्ट मान लास्ट येर लास्ट वीक लास्ट संडे एगो वांस लोंग लोंग एगो घना बजा सब्दो जे भुद्काल मा आवता होई पन क्रियानू महत्व उचु हो आवे वक्षते सादो भुद्काल वपराई एनी वाक्य रचना तो सिंपल प्रेजन टैन्समा सु अतु के क्रियापद नी जग्याए आपडे मोल रूप के एस के एस मुखता था अहियां करता पची क्रियापद नू भुद्काल नू रूप मुखवानू मित्रो आयाद राग जुक सादा भुद्काल मा खाली क्रियापद नू भुद्काल नू रूप आवे मतलब ये थाए के तमारे जो वाक्या बनावा होई तो भुद्काल ना रूप तैयार करवा पडे अने अगव हुँकाई चुकियो जु के कोई पन क्रियापद ने डी के एडी लागे तो ये भुद्काल बने एवदा रेग्डूलर वर्ब अने डी अने एडी सिवाई पन अलग रिते जे भुद्काल थाए एवदा इरेग्डूलर वर्ब तो एना रूप तमारे तैयार करवा पडे एना वगर ना भावे एणा पचीचे कार्मा अने एणा पचीचे अन्यसब्दो हवे एक्जम्पल जो इलो मैं टीवी जोयू मैं एटले आई जोयू तो वाच एनो भुद्खा थाई वाचड आई वाचड टीवी तमें क्रिकेट रम्या रमवू एटले प्ले एनू भुदकाल थाई प्लेड तो यू प्लेड क्रिकेट तेने चोपड़ी वाँची वाँचू एटले रीड रीड नू भुदकाल थाई रेड तो ही रेड अबुक विनाई बजारमा गयो जवू एटले गो एनू भुदकाल थाई वेंड तो विनाई went to the market तेवे फ़ल खरी दिया खरी दूँ इतले बाई बाई नू भुतकाल थाए बौट तो धे बौट fruits तो आ जो वाच नू वाच दा प्ले नू प्लेड रिड नू रेड गो नू वेंट बाई नू बौट तो आवी दिते भुतकाल नू रूप मुखवानू अवे आमा पन जो तमे नकार बनावा सें तो प्रोब्लेम थासे ज़केम के आमा पन क्या सहाईकारक क्रियापद न थी तो सहाईकारक क्रियापद डूना रुपनो करवानो उप्योग तो डूनू भुतकाल सु थासे देड तो अईया आपड़े नकार बनावा माटे करता नी साथे डिड नौट न उप्योग करी सो तो ये के करता येना पचि डिड नौट पचि क्रियापद नू मुळो रूप पचि करम अने पचि अन्यसब्दो इतले नकार बनावा माटे डिड नौट न उप्योग थसे एक्जाम्पल जुओ रोहने पाठ लख्यो नहीं तो रोहन रोहन लख्यो नहीं भुतकार जे तो राइट नू थाए डिड नौट राइट रोहन डिड नौट राइट अलेशन तेनी ये गीत गायू नहीं गायू एकले सींग भालो को रमकडा बनावיה नहीं भालो को एकले चिल्डरन बनावיה नहीं एकले डिड नौट मेक चिल्डरन डिड नौट मेक टोईस तेने चौपड़ी आपी नहीं तेने एटले ही आपू एटले गिव तो डिडिर नोट गिव अवूक अवे वाद करिया आप्टे प्रस्टनार्थ वाक्यों अवी तो प्रस्टनार्थ मा पन फरी थी जना जवाब हा के नामा आवता होय एवा प्रस्टनो अवे आगर डिड मुकी दिदू छे अपड़े इवा सिद्धू क्रिया पद नू मोडूरूप मुकवानू अने कर्म अन्यसब्दो एदले के वाक्या नी सरूमा डिड पची कर्ता क्रिया पदनू मोडूरूप आखास द्यान राखवानू पची कर्म ने अन्यसब्दो पण जो जवाब विश्त्रूत रीते होई तो वाक्यमा स्पेलासु मुखवानू डबलुएच सर्वनाम अन्य पची डीड मुखवानू वाक्यरचना प्रमाने जर्यासे पण सरूमा सुवावसे डबलुएच डीड करता प्रियापद्नु मुळ रूप कर्म ने अन्यसब्दो ध्यान राखवानू के अहियां जे सर्वनाम प्रश्ण सुचक छे एनो जवाब छे एक गेर हाजर रहसे वू थी जारे पणवाक्य बनाओ त्यारे क्रियापद्नु सिद्धू भुथकालनू रूप मुखवानू डीड नो वियो कर्वानो न हवे आपने उदाहरन जोई लईए तो यह वाक्य जूओ सु तमे टीवी जोईँ आनो जवाब हाके ना एटले डीड मुखी देवानू डीड तमे एटले यू जोईँ एटले वाच टीवी डीड यू वाच टीवी सु तेने वारता वाच टेनो जवाब पण हाके नामा चे तो पहला सु मुखवानू डीड तेने एटले ही वाच टीवी एटले रीड अ बूक सौरी एटले श्टोरी सु मयूरे मोबाईल खरीद्यो डीड मयूर बाई अ मोबाईल खरीद्यो भूतका चे ले डीड पछी मयूर पछी बाई अ मोबाईल नेक्स्ट सु तेवो बजार मा गया आनो जवाब पण हाके नामा आने बूतका चे तो डीड थी तेवो एटले दे डीड दे गो टू मार्केट तेनी सु लावी जो अहीं हाके नामा नहीं आवे तो प्रश्ण सुझक सर्वनाम सु लावी एटले मींस के करम तो सु एटले वाट डीड सी लावी एटले ब्रिंग नेक्स्ट ते क्या गयो? क्या एटले वेर? गयो भूतकाल चे एटले डीड ही ते एटले ही ने गो वेर डीड ही गो तमे क्या रे स्कूटर वेचियो? क्या रे एटले वेन? वेचियो भूतकाल चे एटले डीड यू सेल स्कूटर कोने ग्लास तोड़ियो? कोने एटले वू? वू थी प्रश्ण सरू थाए ले सीदू भूतकाल चे रूपको आनू तोड़ू एटले ब्रेक एनू भूतकाल ब्रॉक वू ब्रॉक दग्लास कोने कवीता लखी? वू लखू एटले राइट एनू भूतकाल थाए रोट वू रोट अपोए? कोने सी मार्यो? आजे भूक छे त्या स्टोरी करी नाक जो एँ भूक न तिपना स्टोरी आऊ से तो मित्रो आवी लिते वाक्यों बने चे इतले मिन्स के हवे तमने महत्वा सब्जाई गई होसे सब्द बंडोलनू अने सारू अंग्रेजी सिखवा सारू सब्द बंडोल जरूरी छे बिजू के क्रिया पजे छे एँना मोरूप ने साथे साथे बुदकाल अन्चरूल पड़ से त्यारे आपने बुद्खुदन चलाई सू तो ये बुद्खुदन तयार करी ले जो पण ग्रामर सिखवा माठे एना रूल्स रेग्यूलेशन ने फोलो करवा पड़ से सब्दो तयार करवा पड़ से अने नियमित्रिते प्रेक्टिस करवी पड़ से एना बगर अंग्रेजी वा ग्रामर सिखवु सक्य न थी तो हवे थी आसा राखो चुके तमें अप्टूडेट तयार करी ले जो तो फरी एकवा रिवीजन करीन सरस्रिते समझी ले जो नेक्स टाइम पची आगल आपने टेक्स मा मली चू तो आउजो थैंक यू